Good morning friends, Raj Malhotra's IAS academy के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। जैसा कि कल हमने करा कनाल का टॉपिक डिस्कस किया था और मैंने आपको बताया था कि हम थोड़े अनकन्वेंशनल से टॉपिक्स या जनरली जो टॉपिक्स आप ठीक से कवर नहीं कर पाए हैं उन्हें हम डिस्कस किया करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है NagaConflict। तो आइए देखते हैं कि ये हमारे लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, क्यों ये न्यूज़ में रहा है और हमारे ये कौन-कौन से प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू में कैसे काम आ सकता है। ठीक है, तो पहले तो हमको ये पता होना चाहिए कि ये न्यूज़ में क्यों रहा है, क्योंकि आपको, आपने देखा होगा कि शायद मिडल ऑफ दी, अ, जुलाई की बात है जब गवर्नर ऑफ Nagaland ने, जो आर एन रवि जी हैं, उन्होंने बोला था कि जो ये नागा जो आर्म्ड ग्रुप्स हैं ये एक्चुअली एक्सटॉर्शन कर रहे हैं टैक्सेस के नाम पर पैसे की, लोगों से, आम जनता से और बिजनेस हाउसेस से ये पैसे, अ, की एक्सटॉर्शन कर रहे हैं। उसके बाद ये एक स्टेटमेंट आई थी, अ, जो इन, अ, आर्म्ड ग्रुप्स के, के लीडर्स की कि जो, अ, गवर्नर आर एन रवि हैं वो, अ, नागा जो कॉज है उसके अगेंस्ट जा रहे हैं, जो उनके एग्रीमेंट में साइन हुआ था। आपको पता है ना कि, अ, Nagaland Peace Accords हुए थे अभी 2015 में, तो उन्होंने कहा कि Nagaland Peace Accords के अगेंस्ट जाकर बात कर रहे हैं गवर्नर आर एन रवि, और उन्होंने सेंटर से डिमांड की थी कि उनको इस पीस प्रोसेस से आउट कर दिया जाए। और उसके ही बाद, इसी इंसिडेंट के बाद, जो ये नागा जो ग्रुप्स थे, जो N S C N I am, इन्होंने जो पीस अकॉर्ड्स थे जो कि सीक्रेटली अभी पब्लिक डोमेन में नहीं आए थे, उन्होंने उसको आउट कर दिया, उन्होंने उन्हें उसे पब्लिक डोमेन में डाल दिया। उसके बाद क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं, आइए हम सारा कुछ डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये इस एरिया की ज्योग्राफी ही पूरी की पूरी जो है वो न्यूज़ में आ जाएगी, क्योंकि इस एरिया की ज्योग्राफी जब न्यूज़ में आ गई है तो ये आपको प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। दूसरा, फिर आपको इसकी ना बैकग्राउंड पता होना चाहिए कि NagaConflict शुरू ही क्यों हुआ था, और ये हमारे लिए इंटरनल सिक्योरिटी का भी एक बहुत बड़ा इशू हो जाता है, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट का जो रीजन है वहाँ पर इंसर्जेंसी बहुत एक हॉट टॉपिक रहता है। हमारी जो स्टेट्स का जो, अ, रीऑर्गेनाइजेशन है उस कंटेक्स्ट से भी इम्पॉर्टेंट है, हमारे गवर्नेंस के टॉपिक से भी इम्पॉर्टेंट के लिए भी इम्पॉर्टेंट है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है आपको डील करने के लिए। इवन अगर आप जब कभी इंटरव्यू तक पहुंचोगे तो उसमें भी आपसे पूछ सकते हैं, क्योंकि ये बहुत एक नॉर्थ ईस्ट में जो Nagaland का इशू है ये सबसे इम्पॉर्टेंट है। ठीक है, तो आइए हम देखते हैं क्वेश्चन कैसे फॉर्म हो सकता है।
It is argued that the center must keep in mind that most of the armed insurgencies across the world do not end in either total victory or comprehensive defeat, but in a grey zone called compromise. Discuss this statement in context of Naga issue. अब ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है पहली बात तो कि जितनी भी आर्म्ड इंसर्जेंसीज होती हैं गवर्नमेंट्स के खिलाफ या फिर रीजनल इश्यूज में जो जब आर्म्ड इंसर्जेंसीज होती हैं तो उसमें किसी की भी कंप्लीट विक्ट्री या फिर कंप्लीट डिफीट नहीं होती। ना तो वो प्रॉपरली ब्लैक होगा, ना तो वो प्रॉपरली वाइट होगा। इशू का सोल्यूशन वो एक ग्रे जोन में होगा जिसमें कॉम्प्रोमाइज़ होगा। कुछ, कुछ तरफ से हमारी तरफ से कुछ कंसेशंस दिए जाएंगे, कुछ चीज़ों पर जो, अ, सामने वाली पार्टी है वो कुछ कंसेशंस देगी, तो कॉम्प्रोमाइज़ बेस्ड एक फार्मूला निकल, निकलता है। इसको अब हम Nagaland के इशू में कैसे डिस्कस कर सकते हैं, तो आइए आप आंसर में जैसे आप देखो तो आप थोड़ी सी इंट्रोडक्शन में ये लिख सकते हो कि जो नॉर्थ ईस्ट की इंसर्जेंसी है वहाँ पर कश्मीर के कन्फ्लिक्ट से क्या डिफरेंस है, क्योंकि वहाँ, अ, as compare to Kashmir north east में जोग्राफिकल, कल्चरल और एथनिक फैक्टर्स बहुत डिफरेंट है। जोग्राफिकल फैक्टर्स बहुत डिफरेंट हैं क्योंकि आप देखोगे कि असम या Nagaland, मणिपुर या जितना भी एरिया है जहाँ जहाँ पर ये कॉन्फ्लिक्ट्स आए हैं आज तक ऐसे, उनमें कुछ जोग्राफिकली जो कॉन्टिग्यूअस, कॉन्टिग्यूअस जोन्स जो है वो नहीं रहे हैं या फिर उनकी ज्योग्राफी बहुत डिफरेंट रही है, कोई एक ऐसा होमोजेनस फैक्टर नहीं है ज्योग्राफी का। कल्चर भी उनका बिल्कुल डिफरेंट रहा है, उनके एथनिसिटी भी बिल्कुल डिफरेंट रही है। इन सब की वजह से उनमें आपस में भी कॉन्फ्लिक्ट बहुत रहा है एज़ कंपेयर टू कश्मीर, जिनका कॉज एक होमोजेनस कॉज था, उनकी ज्योग्राफी भी सेम थी और उनके में कल्चरल, कल्चर भी सेम रहा है। तो अब ये देखते हैं कि Nagaland पर्टिकुलर में क्या नागा इंसर्जेंसी, जो Nagaland का जो इशू है उसके अंदर क्या-क्या इश्यूज रहे हैं। अब वो कहते हैं कि पॉलिटिक्स ऑफ सब नेशनलिज्म थी ये। सब नेशनलिज्म क्या होता है, जैसे इंडिया के अगर हम डिमांड करें तो वो नेशनलिज्म है, अगर हम छोटे रीजन की डिमांड करें तो वो सब नेशनलिज्म है। जैसे हम कहते हैं कि हमें अलग Nagaland चाहिए तो वो एक सब नेशनलिज्म है। रीजनल जियोपॉलिटिक्स, वहाँ पर रीजनल जियोपॉलिटिक्स भी है, Nagaland के आपस में भी इश्यूज हैं, नाग, इन नागा ट्राइब्स के आपस में भी, दूसरी स्टेट्स के साथ भी इशू हैं, दूसरी ट्राइब्स के साथ भी इशू हैं। तो और वहाँ पर काउंटर इंसर्जेंसी के टैक्टिक्स भी बार-बार बदलते रहे हैं। तो उसी के कंटेक्स्ट में ये पूरा हमारा आज टॉपिक है। तो पहले आइए हम थोड़ा सा ना बैकग्राउंड देख लेते हैं ताकि हमें बाद में आगे समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। जो नागा हिल्स है ना, वो ब्रिटिश इंडिया का पार्ट बने थे 1881 में, ठीक है। उसके बाद एक क्लब बनाया गया नागा ट्राइब्स ने इकट्ठे होकर, जिसको हम नागा क्लब कहते हैं। देख रहे हो 1918 में क्लब बना। अब साइमन कमीशन कब आया था? 1929 के आसपास। इन्होंने उसे बोला कि हमें आप अलग छोड़ दीजिए, हम अपने आप अपने लिए एक सरकार बनाना चाहते हैं, हम अपने, अपना फ्यूचर खुद डिसाइड करना चाहते हैं। साइमन कमीशन पहली बात तो क्यों आया था? क्योंकि वो 1935 के एक्ट में स्टेट्स को कैसे अकोमोडेट किया जाए, आगे का कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या हो, वो सब डिसाइड करने आया था ब्रिटेन, ब्रिटे, ब्रिटेन से ब्रिटिश इंडिया में। तो उन्होंने जब स्टेट्स की रिप्रेजेंटेशन की बात हुई तो स्टेट्स की रिप्रेजेंटेशन में जब नागा रिप्रेजेंटेशन की बात हुई तो नागा क्लब ने कहा कि हमें आप अपने हाल पर छोड़ दीजिए, हम अपने आप अपने, अपना फ्यूचर डिसाइड करना चाहते हैं। अब यही क्लब 1946 में जो नागा क्लब था वो नागा नेशनल काउंसिल बन गया, लीडरशिप ऑफ फीजो के। फीजो के लीडरशिप में उन्होंने एक इंडिपेंडेंट स्टेट बना ली। हमारे इंडिपेंडेंस डे से अगस्त 15 1947 से पहले, एक दिन पहले उन्होंने रेफरेंडम कंडक्ट किया। रेफरेंडम मतलब लोगों से पूछा जाता है कि आप इंडिया के साथ मर्ज होगे या आप अपना डिसीजन, आप एक अलग स्टेट बनाना चाहते हो। तो वो लोग ये कहते हैं कि हमें nineteen point, ninety nine point nine percent Nagas ने सपोर्ट किया कि एक अलग देश होना चाहिए, सोवरन नागालैंड। सोवरन मतलब एक सुप्रीम गवर्नमेंट नागालैंड की अलग होनी चाहिए। अब 1952 में इसी रेफरेंडम के तहत जो उन्होंने खुद कराया था और खुद ही उन्होंने क्लेम किया था कि nineteen point, ninety nine point nine percent लोगों ने सपोर्ट किया है, उसके अंडर, उसके अंतर्गत उन्होंने नागा फेडरल गवर्नमेंट बना ली और नागा फेडरल आर्मी बना ली। अब वो हैं तो उस टाइम इंडिया का पार्ट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पार्ट है, लेकिन उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंट गवर्नमेंट बना ली, अपनी खुद की आर्मी बना ली। <clears throat> तब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने वहाँ पर पीस एस्टैब्लिश करने के लिए, उस इंसर्जेंसी को क्रश करने के लिए armed forces special powers act. अब ये इंपॉर्टेंट आपके लिए क्यों हो जाता है कि कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि armed forces special powers act जो है वो सिर्फ कश्मीर के लिए है या कश्मीर के इशू को सॉल्व करने के लिए हमने एनफोर्स किया था, लेकिन असल में ये आर्म्ड आफ्सपा जो है वो नागालैंड की इंसर्जेंसी को टैकल करने के लिए 1958 में लाया गया था। ठीक है, तो अब हमने जब क्रश करना शुरू कर दिया उस इंसर्जेंसी को, उनको मारना शुरू कर दिया जो देश से अलग होने की बात कर रहे हैं और हमारे इंडियन गवर्नमेंट के जो पर्सोनल है उन पर अटैक कर रहे हैं या इंसर्जेंसी कर रहे हैं, उसके लिए ना उन्होंने फिर गवर्नमेंट ने क्या कहा कि मारना या मतलब जो ये जो कोअर्सिव इंस्ट्रूमेंटैलिटीज़ है हमारी वो एक तरफ, हम ऐसा करते हैं इन सबको अकोमोडेट करके एक नागालैंड की स्टेट बना देते हैं जो उसमें से नॉर्थ ईस्ट में से अलग करके एक ना, नागालैंड की स्टेट बना दी गई 1963 में। ठीक है, तो प्रेशर फ्रॉम सिक्योरिटी फोर्सेस भी था और किसके ऊपर था, नागा नेशनल काउंसिल। जो ये नागा नेशनल काउंसिल आपने देखा ना, जो बनी फीजो के लीडरशिप में के अंडर, जिन्होंने गवर्नमेंट और अपनी आर्मी बना ली, तो उनके ऊपर जब सिक्योरिटी फोर्सेस का, हमारे इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस का प्रेशर था, तो वो फोर्स होकर उन्होंने शिलोंग अकॉर्ड साइन कर लिया, जैसे एक पीस एग्रीमेंट साइन कर लिया।
उसी पीस एग्रीमेंट से Naga National Socialist Council of Naga Nagalim निकला, ठीक है। अब ये Nationalist Social Council of Nagalim जो है, ये भी उन्हीं ट्राइब्स का एक ग्रुप है जो बस नाम चेंज करके एक दूसरा ग्रुप बन गया है। फिर उस इंसरेक्शन जब ख़त्म हुई मिड नाइन्टी मिड नाइनटीन सेवेंटीज़ के आसपास, तो एन एस सी एन जो है वो इसक मोइवा, आपने सुना होगा I am वाला वो, और एक खापलांग, ये दो एन एस सी एन बनकर आ गए सामने, जो N National Socialist Council of Nagalim, ये डिवीजन हो गए, दो ऐसे ग्रुप्स बन गए जो कि आज तक चल रहे हैं, ठीक है। अब आपको थोड़ा बैकग्राउंड पता लग गया तो आपको समझ आ जाएगा। अब ये 2015 के एग्रीमेंट के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। अब जो हमारी गवर्नमेंट है उन्होंने कौन से ग्रुप के साथ ये साइन किया था? National Socialist Council of Nagalim, Isak Muivah. अब ये जो ऊपर आपको मैं दिखा रहा हूँ कि मुइवा और खापलांग, इसमें से जो मुइवा वाला फैक्शन है उसके साथ हमने Naga PeaceAccord साइन किए, ठीक है, क्योंकि ये मोस्ट पावरफुल था इन नागा इंसर्जेंट ग्रुप्स में। बट हाँ, जो खापलांग वाला ग्रुप है जो म्यांमार से ऑपरेट करता है, ये बहुत ज़्यादा आर्म्ड रिबेलियन करते हैं, ये बहुत आर्म्ड इंसर्जेंसी में बिलीव करते हैं, ये तो बात करना ही नहीं चाहते, इसलिए भी हमने मुइवा वाले फैक्शन के साथ Naga PeaceAccord साइन किए। अब ये अगस्त 2015 में साइन किए थे, आपको याद हो तो। लेकिन फाइनल पीस अकॉर्ड क्यों जो ग्राउंड पे अभी तक कुछ नहीं दिख पाया, या उसको हमने क्यों अभी तक पब्लिक डोमेन में नहीं डाला? क्योंकि हमने क्या किया, ऐसे छोटे-छोटे बहुत सारे ग्रुप्स हैं, छोटे-छोटे तो हैं ही, और आप ये देखिए खापलांग वाला ग्रुप, हमने खापलांग ग्रुप को भी टेबल पर नहीं लाए, और जो ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे ग्रुप्स हैं जो नागा, जो अपनी अलग स्टेट की डिमांड कर रहे हैं, उनके साथ भी हमने एग्रीमेंट नहीं किया था। इसलिए ये जो पीस एग्रीमेंट है ये ठीक से कभी ग्राउंड पर लागू हो ही नहीं पाया। तो गवर्नमेंट को क्या रियलाइज़ हुआ, गवर्नमेंट कौन सी government, central government, central government को रियलाइज़ हुआ कि हमने सिर्फ एक इंसर्जेंट ग्रुप को, ग्रुप को प्रिविलेज किया है, इसलिए उन्होंने बाकी सात और सेवन अदर नागा इंसर्जेंट ग्रुप्स जो थे अंडर द अम्ब्रेला, उन सबको इकट्ठा करके उनकी representation Naga national political groups नाम से एक ग्रुप बनाकर उन सातों को इकट्ठा करके उनके साथ भी हमने पीस प्रोसेस शुरू कर दिया, ठीक है। लेकिन इसमें फिर भी नाग जो खापलांग, जो ऊपर खापलांग वाले जो मैं बात कर रहा हूँ, जो कह रहा हूँ कि जो बहुत ही आर्म रिबेलियन करते हैं, जो बहुत इंसर्जेंसी कर रहे हैं, वो फिर भी अभी भी ग्रुप से बाहर हैं। तो क्योंकि वो म्यांमार से ऑपरेट करते हैं और उन वो तो बात करना ही नहीं चाहते किसी भी तरह से।
तो एक तो ये ग्रुप अभी भी बाहर है और ऊपर से जो N S C N I M वाला जो ग्रुप है, जो अपने आप को इन सब का लीडर मानता है, वो भी चिढ़ गए कि हम, आपने इन सात ग्रुप्स को इकट्ठे करके क्यों इनके साथ एग्रीमेंट कर लिया। तो आप देख रहे हो कितना कॉम्प्लेक्स इशू चल रहा है, आपस में भी उनके लड़ाइयाँ हैं। फिर गवर्नमेंट को ऐसा लग रहा है कि हमने सिर्फ एक ग्रुप से बात की है, वो ग्रुप कह रहा है हमें तुम सिर्फ हमसे ही बात करो, बाकी सातों से बात ना करो, और एक ग्रुप फिर भी बाहर रह जाता है जो कि असल में इंसर्जेंसी कर रहा है, जो खापलंग वाला ग्रुप है। अब कन्फ्लिक्ट पॉइंट्स देखते हैं कि क्या-क्या इश्यूज अभी तक चल रहे हैं। अब जैसा मैं आपको बता रहा था कि गवर्नर आर एन रवि ने ये स्टेटमेंट दी थी कि एक्सटॉर्शन चल रही है, तो सबसे पहला तो हम पॉइंट्स वही डिस्कस कर लेते हैं। मिस्टर रवि, गवर्नर जो थे आर एन रवि हैं वहाँ के, उन्होंने बोला कि कल्चर ऑफ एक्सटॉर्शन चलता है, collapse of general law and order situation है नागालैंड में। वो कह रहे हैं कि ये जो ऐसी जो ये ग्रुप्स हैं, ये आर्म्स लेकर, वेपन्स लेकर घूम रहे हैं और अपना एक टैक्स कलेक्शन चला रहे हैं। मतलब कहते हैं ना, जैसे हम देखा होगा फिल्मों में देखा होगा कि हफ्ता कलेक्ट करते हैं ये आम लोगों से और बिजनेस हाउसेस से। तो ये एक इलीगल एक्ट है जनरली, बट वो वहाँ पर ये खुलेआम चल रहा है। तो वो कहते हैं कि extortion in the name of taxes, वो ये कहते हैं कि अगर नागा इशू को ज़िंदा रखना है तो आपको पैसे तो देने ही पड़ेंगे, नागालैंड के लोगों को कहते हैं। तो गवर्नर जो है वो ये कह रहे हैं कि आम जनता इस चीज़ से बहुत दुखी है कि वो एक तो स्टेट को भी टैक्स दे रही है, स्टेट गवर्नमेंट को भी टैक्स दे रही है, ऊपर से ये लोग एक्सटॉर्शन भी उनसे ले रहे हैं, तो उनके ऊपर फाइनेंशियल, उनके ऊपर बहुत प्रेशर आ जाता है। तो और वो एक और कल्चर ऑफ एक्सटॉर्शन में पॉइंट है कि ऑफेंडेड बाय मिलिट्री एक्शन। अभी मिलिट्री एक्शन भी हमने क्या किया कि N S C N I M जो है उनका कुछ कार्डर जो हमारे पीस अकॉर्ड को नहीं मान रहा था या उसके अगेंस्ट जा रहा था, उनके ऊपर हमने कुछ मिलिट्री एक्शन भी लिया है। या फिर जो खापलांग के जो ग्रुप्स के जो म्यांमार से हमारे नागालैंड में कुछ अटैक्स करने आते थे, उनको भी हमारे आपने देखा होगा कि मिलिट्री ने उनको डॉक्ट्रिन ऑफ हॉट परसूट के तहत उनको अंदर घुस घुस के मारा है। तो ये इस चीज़ों से भी N S C N I M जो था वो नाराज़ है। अब नागालैंड गवर्नमेंट ने भी अपने एम्प्लॉयज़ को कहा कि अगर आप किसी ऐसे ग्रुप के साथ मेंबरशिप लेकर बैठे हो तो हम आपकी या आपके क्लोज रिलेटिव्स जो है वो भी मेंबरशिप लेके बैठे हैं तो आपको हमें ये बताना पड़ेगा गवर्नमेंट जो जो जॉब कर रहे हैं उनको, ठीक है। तो ये है हमारा फर्स्ट कल्चर ऑफ एक्सटॉर्शन कि मतलब एक तो ये एक्सटॉर्शन कर रहे हैं और नागालैंड की गवर्नमेंट भी फोर्थ कमिंग हो गई है ये बोलने में कि अब आपको अपनी मेंबरशिप डिक्लेयर करनी पड़ेगी। इससे ये मैसेज क्या जा रहा है कि हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या स्टेट गवर्नमेंट है, इन ग्रुप्स को वो डिस्क्रेडिट करना चाहती है वहाँ की सोसाइटी से कि ना तो वो वहाँ से टैक्स लें, और अगर टैक्स ले भी रहे हैं तो स्टेट, स्टेट गवर्नमेंट को ये उनकी मेंबरशिप के बारे में बताएँ तक, अ, बताएँ ताकि वो उस पर कुछ एक्शन ले सके। तो ये N S C N I M को ये लग रहा है कि ये हमारी अथॉरिटी को डिग्रेड करने की एक चाल है सेंट्रल गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट की, ठीक है। दूसरा पॉइंट है इश्यूज ऑफ सोवरेनिटी। अब सोवरेनिटी आपको मैंने बताया ना कि supreme rule over a territory, मतलब जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हमारे इंडियन टेरिटरी पे सुप्रीम है, सोवरन है, उससे ऊपर इंडिया में कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि स-, जो हमने ड-, पीस अकॉर्ड्स किए थे 2015 में, उसमें इंटरप्रिटेशन जो सोवरेनिटी की है वो बहुत डिफरेंट है। अब अगर आप और मैं कुछ हम छुप छुपा कर पीस अकॉर्ड्स करें या कुछ भी हम डील करें और बाद में मैं उसमें से अगर मुकर जाऊं या बाद में उसका टेक्स्ट मैं किसी और तरह से इंटरप्रेट करूं, तो कन्फ्लिक्ट ये आएगा कि आप उसको प्रूव ही नहीं कर पाओगे कि हम दोनों के बीच में तो असल में ये बात हुई थी, ठीक है। तो ये इश्यूज ऑफ सोवरेनिटी में यही प्रॉ-, प्रॉब्लम आ रही है कि इंटरप्रिटेशन क्या है उस टाइम पर सोवरेनिटी की आपकी और मेरी क्या इंटरप्रिटेशन है, वो बाद में अगर उस टाइम पे क्लियर नहीं की, किया गया है तो वो बाद में तकलीफ दे सकती है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि नागा इंडिपेंडेंस डे जो था, जब था नागा इंडिपेंडेंस डे कब, जब जैसे आपको मैंने बताया कि एक दिन पहले उन्होंने अपनी अलग स्टेट बना ली थी, ये बोलकर कि रेफरेंडम में 99.9% नागाज ने वोट किया है। तो नागा इंडिपेंडेंस डे की स्पीच में N S C N I M के चीफ ने बोला था कि सोवरेनिटी का भी इशू चल रहा है, हमें अभी पता नहीं है क्योंकि अभी ये क्लैरिटी नहीं आई है सेंट्रल गवर्नमेंट से। तो ये एक सोवरेनिटी का भी बहुत बड़ा इशू चल रहा है। वो क्या डिमांड करते हैं कि उन्हें अपना एक अलग फ्लैग चाहिए, उन्हें अपना एक अलग कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, जो आपको पता ही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगी। वो क्या कह चाहती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट कि अगर तुम्हें रहना भी है, तुम्हें पावरफुल भी रहना है, तो within the confines of Indian constitution ही रहना पड़ेगा, ठीक है। सेपरेट फ्लैग और कॉन्स्टिट्यूशन, सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन तो बिल्कुल भी उन्हें एक्सेप्टेबल होगा ही नहीं। दूसरा, वो डिमांड कर रहे हैं ग्रेटर नागालिम। अब एक ग्रेटर नागालिम जो है वो सिर्फ नागालैंड तक सीमित नहीं है। वो जो स्टेट की डिमांड कर रहे हैं वो कुछ एरियाज अरुणाचल प्रदेश के भी हैं, कुछ एरियाज मणिपुर के भी हैं, कुछ एरियाज असम के भी हैं, इवन कुछ एरियाज म्यांमार तक के भी हैं। वो कह रहे हैं कि इन सब का मतलब, जैसे हमारे जो नेपाल के जो प्राइम मिनिस्टर जिन्होंने पता नहीं कहाँ कहाँ पर क्लेम कर दिया था, वैसा ही नागालैंड की जो ट्राइब्स हैं वो ये क्लेम कर रही हैं कि हमारा जो ग्रेटर नागालिम है, जहाँ जहाँ ये हमारी ट्राइब्स पहले रहती थी उन सबको मिलाकर हम ग्रेटर नागालिम बनाना चाहते हैं। तो ये आपको, आप खुद ही सोच लीजिए कि आसपास की स्टेट्स या फिर म्यांमार भी इसको अलाउ नहीं करने वाला, ठीक है। अब सरेंडर ऑफ वेपन्स, वेपन्स का इशू इतना बड़ा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि जब भी, भी कोई ऐसा पीस एग्रीमेंट होता है ना, जब सीज फायर हो जाती है, तो उनके जो कार्डर होता है, जो आपके जो सामने वाली मतलब पार्टी है जो आर्म्ड रिबेलियन कर रही है, उनको कुछ टाइम के लिए अपने वेपन्स कैरी करना अलाउड होता है, लेकिन डेजिग्नेटेड कैंप्स में। जब डील साइन करते हैं तो उसमें हम लिख देते हैं कि इन इन एरियाज में आप अपने वेपन्स को कैरी कर सकते हो सिर्फ सेल्फ डिफेंस पर्पस के लिए। लेकिन हमने अब गवर्नर रवि की जो लेटर है उसके अंदर ये भी बताया गया है कि ये जो कार्डर है ये पब्लिक एरियाज में, सिविलियन पॉपुलेशन में भी ये वेपन्स लेके घूमता है, ठीक है। उससे क्या होगा कि आम जनता को में भय का माहौल आता है, डर का माहौल आता है। अब वो कह रहे हैं कि ये बहुत बड़ा टास्क होगा सेंटर के लिए कि ये इंश्योर करवाना कि सारे के सारे वेपन्स जो हैं वो ये ग्रुप सरेंडर कर दें जब फाइनल अकॉर्ड किया जाए, ठीक है। और क्या इश्यूज हैं, और क्या इश्यूज हैं, ये आपको एक तो मैंने बताया था कि जनरल सेक्रेटरी जो N S C N I M Muivah वाला जो ग्रुप है, उन्होंने नागालैंड की जो इंडिपेंडेंस डे की स्पीच थी इस, इस साल की, उसमें बोल दिया कि we will never merge with India, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा कन्फ्लिक्ट आ गया और हमारी मीडिया ने इसको कैच कर लिया कि फिर पीस अकॉर्ड किया ही क्यों था, उस पीस अकॉर्ड में क्या आपने बात की थी जब आप ये कह रहे हो कि हम तो इंडिया के साथ कभी मर्ज ही नहीं करेंगे, ठीक है। अब N S C N I M जो है वो अपने ग्रेटर नागालिम के जो डिमांड है उसके ऊपर अडिग है, वो कह रहे हैं हमें वो चाहिए ही चाहिए ग्रेटर नागालैंड नागालिम। अब वो ग्रेटर नागालिम जो है उसके अंदर मैं आपको जैसे बता रहा था कि म्यांमार, फिर अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर की ऑलमोस्ट में कम से कम फिफ्टी ऐसी नागा ट्राइब्स हैं जो रहती हैं, और वो उन जहाँ जहाँ वो रहती हैं उस एरियाज को मिलाकर वो ग्रेटर नागालिम की डिमांड कर रहे हैं N S C N I M, ठीक है। अब वो आप खुद सोच लीजिए कि म्यांमार भी कभी क्यों अलाउ करेगा, या अरुणाचल प्रदेश की जो स्टेट है वो भी कभी अलाउ नहीं करेगी कि उनकी टेरिटरी हाथ से चली जाए, असम भी नहीं अलाउ करेगा और मणिपुर भी अलाउ नहीं करेगा। ऐसा ही हुआ। असम गवर्नमेंट ने भी बोला कि हम एक भी इंच लैंड नहीं देने वाले। All Arunachal Pradesh students union ने बोला कि अगर कोई भी टेरिटोरियल चेंज हुआ तो वो सही नहीं होगा हमारे अरुणाचल प्रदेश के, अगर आपने कोई भी टेरिटरी ली तो। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर ने बोला कि हमको सेंटर ने एश्योरेंस दिया है कि कोई भी अगर पीस डील होती है नागालैंड के इन ग्रुप्स के साथ तो उससे टेरिटोरियल इंटेग्रिटी ऑफ मणिपुर बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगी, ठीक है। अब लेकिन फिर भी इश्यूज क्या हैं, एक ना तंगखुल कम्युनिटी है जो N S C N I M की कोर एक ट्राइब की एक कम्युनिटी है, ठीक है, वो मणिपुर में रहती है। तो मणिपुर का ये एक बहुत बड़ा एक डाउट है कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि तंगखुल कम्युनिटी जो है वो अपनी स्टेट के जब डिमांड रखे ग्रेटर नागालिम तो वो हमारी टेरिटरी में से कुछ एरिया ना लेकर जाए, ठीक है।
अब ये नॉन नागा ग्रुप्स जो बात हो रही है वो यही मणिपुर की जो ट्राइब्स हैं उनको ही लग रहा है कि तंगखुल कम्युनिटी कम्युनिटी जो नागा कम्युनिटी है वो भी हमारे एरिया मणिपुर के कुछ एरिया में रहती है, लेकिन वो अपने आप की एसोसिएशन नागास नागास के साथ करती हैं, तो वो हमारे एरियाज में से कुछ एरिया टेरिटरी लेकर ग्रेटर नागालिम बनाकर ही रहेंगे, ठीक है। तो ये उनको एक डर है। अब डिमांड क्या है, वो कहते हैं कि एनएससीएन जो है वो कह रहा है कि जो न्यू वर्ड आपने यूज़ किया है ना सोवरेनिटी के कंटेक्स्ट में, वो बड़ा पॉलिटिकली सेंसिटिव है, उसके ऊपर हमारे ना डिफरेंट डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस है। अब उन्होंने क्या लिखा था कि peaceful coexistence of two entities. अब जब दो लोग बात कर रहे हैं तो उन्होंने उसमें टर्म में लिखा है, उस अकॉर्ड में लिखा है कि पीसफुली हम दोनों, हम दो एंटिटीज पीसफुली एक दूसरे के साथ कोएग्जिस्ट करेंगे। अब ये टर्म में जब जब हमारे एग्रीमेंट में लिखा है तो उसकी इंटरप्रिटेशन जो हमारी गवर्नमेंट है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, वो तो ये कर रही है कि within the confines of Indian constitution government of Nagaland भी रहेगी और इनको भी हम थोड़े बहुत कंसेशंस दे देंगे, लेकिन सब कुछ ये सिर्फ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ही होगा, ठीक है। लेकिन जो N S C N I M है वो कह रही है कि नहीं, peaceful coexistence of two entities का मतलब ये एंटिटीज मतलब टू सोवरन पावर्स, मतलब उनको भी अपनी एक गवर्नमेंट बनाने का एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी। जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया था कि वो सेपरेट फ्लैग और सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड कर रहे हैं, तो जब वो सेपरेट फ्लैग और सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड करेंगे तो वो तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से बाहर जाने की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे बड़ा एक इशू आ जाता है, वो डिमांड ही अलग कर रहे हैं। जैसे आपको मैंने दिखाया था कि वो कह रहे हैं we will never merge with India, ठीक है। तो ये इंटरप्रिटेशन उस टाइम पर जब सॉल्व नहीं हुई थी तो अब ये चीज़ तंग कर रही है। और दूसरी उनकी डिमांड है कि क्योंकि आर एन रवि ने लेटर लिखकर एक कंट्रोवर्सी क्रिएट कर दी थी गवर्नर ने, तो वो कहते हैं कि वो कह रहे हैं कि सेंटर को कि आप इन्हें हटाकर किसी और को जो कि हमारे नागा कॉज के लिए सेंसिटिव हो उसको आप अपॉइंट करो, क्योंकि हम अपने जो रिस्पेक्ट है उसको कुछ खो, खोना नहीं चाहते नागा नागा के इशू, नागा कॉन्फ्लिक्ट में, ठीक है। अब ना कुछ एक्सपर्ट व्यूज़ भी आपको दे देता हूँ, क्योंकि जब आप आंसर में एक्सपर्ट व्यूज़ लिखोगे ना तो आपका आंसर की क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो जाती है, ठीक है। तो ये फॉर्मर चीफ मिनिस्टर जो है टी आर जेलियांग, उनका कुछ स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा कि जो नागा आर्म्ड ग्रुप्स है ना, जनरली उनको कोई भी गवर्नमेंट की सब्सिडीज़ नहीं मिलती। जब जैसे जनरली कुछ आर्म्ड ग्रुप्स होते हैं जो अगर पीस अकॉर्ड कर लें या कुछ मतलब गवर्नमेंट के साथ बात करके उनके कोई अकॉर्ड हो जाता है तो गवर्नमेंट उनको कुछ फाइनेंशियल मदद देती रहती है, ठीक है। लेकिन इन आर्म्ड ग्रुप्स को कोई गवर्नमेंट ने सब्सिडी नहीं दी है या कुछ उनको कोई ऐसा पैसा देकर किसी भी रूट के थ्रू पैसा नहीं दिया है ताकि वो सेल्फ सस्टेन कर सकें, इसलिए उनको वो बाउंड हैं कलेक्ट करना टैक्स अपने लोगों से ताकि वो सर्वाइव कर सके, ठीक है। तो ये पिछले जो पुराने चीफ मिनिस्टर हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू है।
एक हमारे जनरल एस के सिन्हा या आर्मी में थे जिन्होंने वहाँ पर सर्व किया है, उनका उनका कहना है कि हमने कंसेशंस के चक्कर में स्टेट ऑफ नागालैंड तो क्रिएट कर दिया था वहाँ पर, लेकिन we failed to satisfy the Nagas. हमने पूरा स्टेटहुड भी दे दिया उनको, लेजिस्लेचर भी बना दिया, कैबिनेट, चीफ मिनिस्टर, सब कुछ हमने दे दिया, लेकिन आप देखिए कि नागा नागाज की जो डिमांड ही, जब वो बिल्कुल अलग देश बनाना चाहते हैं, वो ग्रेटर नागालिम की उनकी जो डिमांड है, तो वो सेटिस्फाई इस चीज़ से हो ही नहीं सकते कि उनको एक गवर्नमेंट सिर्फ या फिर उनको एक स्टेट बना के दी जाए, ठीक है। अब ये एक और एक्सपर्ट व्यू है, अलम तेमशी जामेर, ये एक नागा नागालैंड में सिविल सर्वेंट थे। उन्होंने बोला कि नागालैंड की जो स्टेट है वो out of a political necessity create की गई थी, ठीक है। वो इकोनॉमिकली वाइबल हो ही नहीं सकती थी क्योंकि वहाँ पर आपको पता ही है कि वो एक ट्राइबल सोसाइटी है, वहाँ पर इकोनॉमिक एक्टिविटी उस लेवल की नहीं होती, ठीक है। जब आप वहाँ पर गवर्नमेंट बनाओगे तो गवर्नमेंट के एक्सपेंसेस भी बहुत हैं और वहाँ पर रिसोर्सेज भी कम हैं, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, बट वहाँ पर अभी उस लेवल की टेक्नोलॉजी नहीं पहुँची है कि जिसको, जिसके थ्रू वो उन नेचुरल रिसोर्सेज से मनी जनरेट कर पाए, इकोनॉमिक रिसोर्सेज जनरेट कर पाए। तो वो कह रहे हैं कि इसकी वजह से वहाँ पर डेवलपमेंट जो है वो नहीं हो पा रही है। तो जब डेवलपमेंट नहीं हो पाती है तो ऐसे कन्फ्लिक्ट्स हमेशा रहेंगे। जब आपको किसी भी एरिया में अगर जैसे नागालैंड का ही आप लगा लो कि अगर आपको वहाँ पर पीस एस्टेब्लिश करना हो ताकि लोग, या जैसे हम कश्मीर में भी ऐसा कर रहे हैं कि वहाँ पर हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट लाने की ज़रूरत है ताकि लोगों का ध्यान इकोनॉमिक डेवलपमेंट की तरफ मूव हो जाए और वो अपने जो ये पॉलिटिकल डिमांड्स हैं इसको गिव अप कर दें, ठीक है। अब हम देखते हैं वे फॉरवर्ड क्या है इसकी। सेंटर को ये याद रखना चाहिए, जैसा कि हमारा क्वेश्चन ही कहता था वो ही हमारी एक में क्या कहते हैं इसको, वे फॉरवर्ड है कि most of the armed insurgencies जो है वो वर्ल्ड में ना तो टोटल विक्ट्री की तरफ मूव होती हैं ना फिर कॉम्प्रिहेंसिव डिफीट की तरफ, बल्कि एक grey zone called compromise, compromise पर ही सारा सॉल्यूशन निकलता है, ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि स्टेट अथॉरिटीज को किसी तरह की de facto partnership with armed groups. अब डी फैक्टो का मतलब क्या होता है कि कागजों में चाहे एग्जिस्ट ना करता हो, लेकिन एट द ग्राउंड जो है वो ये चीज़ को, वो चीज़ एग्जिस्ट करती है, ठीक है। जैसे कि आप देख लीजिए कि कुछ कंट्रीज़ में आप, मैं डी फैक्टो और डी ज्यूरे, डी ज्यूरे क्या होता है जो बाय लॉ या फिर बाय एग्रीमेंट अलाउ किया जाता है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी डिफरेंट होती है ना। कई जगहों पर आपने देखा होगा कि लीडरशिप जो है वो डी ज्यूरे लीडरशिप अलग होती है और डी फैक्टो लीडरशिप अलग होती है। डी फैक्टो मतलब असल में कोई पावर एक्सरसाइज कोई और कर रहा है लेकिन कागज़ों में पावर किसी और के हाथ में है, ठीक है। तो वो यही कह रहे हैं कि डी फैक्टो पार्टनरशिप, आप उनको कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं देना चाहते पावर कोई, तो कोई बात नहीं, लेकिन डी फैक्टो पार्टनरशिप जो है वो इन आर्म्ड ग्रुप्स के साथ स्टेट अथॉरिटीज़ को कर लेनी चाहिए, ठीक है। तो ये आज का हमारा टॉपिक था NagaConflict. नेक्स्ट टाइम हम मिलेंगे न्यू टॉपिक के साथ। तो thank you friends, have a nice day.